नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, जेआरएफ हिंदी 2021 की तैयारियों के अंतर्गत हम इकाई चार कर रहे हैं, वैचारिक पृष्ठभूमि, और इस वाले इकाई से हमने लगभग तीन चार अपने लेक्चर्स कर लिए हैं, जिसमें हमने हिंदी नवजागरण और भारतीय नवजागरण के साथ साथ जो आपका खड़ी बोली आंदोलन है उसके बारे में इससे पहले discuss कर लिया है, और कुछ एक प्रश्न भी हमने इकाई चार से रिलेटेड जो है कर लिए हैं। तो अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप इकाई चार के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसको देख सकते हैं। वहाँ पर हमने विस्तार से इससे पहले के जो लेक्चर्स हैं, इससे पहले के जो प्रमुख महत्वपूर्ण बिंदु और महत्वपूर्ण जो टॉपिक्स हैं वैचारिक पृष्ठभूमि के अंतर्गत वो कर लिए हैं। आप चाहें तो उन्हें भी एक बार प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। आज हम इसमें पढ़ेंगे हिंदी खड़ी बोली और फोर्ट विलियम कॉलेज। तो दोस्तों, आप लोग जानते होंगे कि फोर्ट विलियम कॉलेज से अक्सर यूजीसी नेट की परीक्षा में एक आधा प्रश्न पूछा जाता है कि या तो बहुत बार यही प्रश्न रिपीट हो रहा है कि जो आपका फोर्ट विलियम कॉलेज है उसकी स्थापना कब हुई थी, या फिर किन जो भाषा मुंशियों का संबंध जो है फोर्ट विलियम कॉलेज से था, और इसके साथ ही साथ फोर्ट विलियम कॉलेज के जो प्रथम हिंदुस्तानी के जो अध्यापक कौन रहे हैं, या जो हिंदुस्तानी विभाग के जो प्रमुख अध्यक्ष, प्रथम अध्यक्ष कौन रहे हैं, इस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं यहाँ से। तो आज के लेक्चर में हम पूरा का पूरा फोर्ट विलियम कॉलेज के जो महत्वपूर्ण इसके साथ तथ्य जुड़े हुए हैं उनके बारे में discuss करेंगे। तो चलिए बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की, और सबसे पहले हम जान लेते हैं यहाँ पर फोर्ट विलियम कॉलेज के बारे में। तो एक चीज़, सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि आप देखेंगे कि जो फोर्ट विलियम कॉलेज है ये कहाँ पर था, तो इसके बारे में अभी आपको पता होना चाहिए कि ये कलकत्ता में था और जो आपका पश्चिम बंगाल है, ठीक है, वहाँ पर फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना हुई थी। और फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसने की थी? देखिए, मार्क्विस वेल्जली ने 10 जुलाई सन 1800 ईस्वी में की थी। तो देखिए, ये डेट बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि इसकी स्थापना कब हुई थी। कई बार आप देखेंगे कि यूजीसी नेट की परीक्षा में इसी प्रश्न को लगातार रिपीट किया जा रहा है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि अब की बार जो है इसी तरीके से ये प्रश्न पूछा जाए, है ना, कि इसकी स्थापना कब हुई थी, क्योंकि डे बाय डे हम देखते हैं कि यूजीसी नेट का जो लेवल है पेपर का वो कठिन होता जा रहा है। तो ऐसे में जिस तरीके से भी प्रश्न पूछे जाने की संभावना है वो हम सब संभावनाएं हमें देखनी पड़ेंगी और कौन-कौन सी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं ये सब चीज़ों को बारीकी से हमें देखना पड़ेगा। तो फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना मार्क्विस वेल्जली ने 10 जुलाई सन 1800 ईस्वी में की थी। हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि 1800 के आसपास जो आपका कोलकाता था वहाँ के गवर्नर जनरल कौन थे जिन्होंने फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की थी। तो सिर्फ आपको घुमाने फिराने के लिए ही इस तरीके से पूछा जा सकता है, बाकी प्रश्न वही रहेगा कि मार्क्विस जो वेलेजली थे इन्होंने ही क्या है इसकी स्थापना की थी। 18 अगस्त सन 1800 ईस्वी के पत्रानुसार डॉक्टर जॉन बॉर्थविक गिलक्राइस्ट को हिंदुस्तानी भाषा का प्रोफेसर बनाया गया और इस प्रकार वे हिंदुस्तानी भाषा के प्रथम अध्यक्ष बने। तो देखिए ये चीज़ इसमें अपने आप में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि 10 जुलाई 1800 में क्या हुआ कि फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना हो गई, लेकिन हिंदुस्तानी जो विभाग था, है ना, हिंदी भाषा जिसको हम कह सकते हैं, उसके लिए आ, किसको नियुक्त किया गया वहाँ पर फोर्ट विलियम कॉलेज में 1800 में 18 अगस्त को, ठीक है। तो वो क्या था, जॉन गिलक्राइस्ट को, जिनका पूरा नाम क्या है देखिए, जॉन बॉर्थविक गिलक्राइस्ट है। हो सकता है इनका पूरा नाम पूछ लिया जाए, इसके बारे में भी आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए कि इनका पूरा नाम क्या था, जॉन बॉर्थविक गिलक्राइस्ट था। और ये हिंदुस्तानी भाषा के जो है प्रोफेसर बने इसके पहले, और इस प्रकार वो हिंदुस्तानी विभाग के प्रथम अध्यक्ष बने थे। तो आप देखेंगे कि ये वाला प्रश्न भी पूछा गया है कि हिंदुस्तानी विभाग के प्रथम अध्यक्ष फोर्ट विलियम कॉलेज में कौन थे, तो ये थे जॉन बॉर्थविक गिलक्राइस्ट, ठीक है। तो ये दो महत्वपूर्ण इसमें तथ्य आगे हैं अभी तक के कि एक तो इसकी स्थापना किसने की और कब की, और फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ पर है, और इसके साथ ही साथ जो आपके प्रथम अध्यक्ष कौन माने जाते हैं, ये आपके गिलक्राइस्ट को इसमें माना जाता है, ठीक है। फिर आता है आपका कि जॉन गिलक्राइस्ट की अध्यक्षता में वेलेजली ने ओरिएंटल सेमिनरी संस्था उद्देश्य की स्थापना की थी और यही संस्था बाद में फोर्ट विलियम कॉलेज में परिवर्तित हुई। तो देखिए ये पंक्ति भी अपने आप में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि जो जॉन गिलक्राइस्ट की अध्यक्षता में क्या हुआ कि जो वेल्जली थे उस वक्त के कोलकाता में गवर्नर जनरल, ठीक है, तो उन्होंने क्या किया कि जो गिलक्राइस्ट की अध्यक्षता में एक ओरिएंटल सेमिनरी संस्था की उन्होंने स्थापना की और यही संस्था बाद में किस नाम से जानी गई, फोर्ट विलियम कॉलेज में परिवर्तित होती गई। तो यहाँ पर आपने देखा होगा कि इसकी जो तारीख बताई गई है वो 10 जुलाई सन 1800 ईस्वी मानी गई है फोर्ट विलियम कॉलेज की। लेकिन एक चीज़ आप देखेंगे कि आपके पास अगर उपकार प्रकाशन की पुस्तक है तो वहाँ पर ये जो डेट है ये कब बताई गई है, ये 4 मई उसमें बताई गई है, ठीक है। तो सर्वविदित जो है वो 10 जुलाई है, लेकिन उसमें आपने कोई कंफ्यूजन नहीं रखना है, इसलिए मैं वो आपको बता रहा हूँ कि उसमें 4 मई इसको बताया गया है। लेकिन यहाँ पर आप इसको इस तरीके से देख सकते हैं कि जो ओरिएंटल सेमिनरी संस्था की उद्देश्य की जो स्थापना की थी ये किसकी अध्यक्षता में हुई थी, जॉन गिलक्राइस्ट की अध्यक्षता में हुई थी। और इसी सेमिनरी को बाद में परिवर्तित नाम क्या दिया गया, फोर्ट विलियम कॉलेज नाम दिया गया। हो सकता है ये प्रश्न पूछा जाए कि फोर्ट विलियम कॉलेज किससे परिवर्तित हुआ है, तो ये ओरिएंटल सेमिनरी से इसको नाम मिला है। क्लियर है इतना कि ये तो हो गया आपका फोर्ट विलियम कॉलेज। देखिए कि फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई थी, कौन इसके प्रथम अध्यक्ष थे हिंदुस्तानी के, क्योंकि हमारा जो लेक्चर है, हमारा जो विषय है वो क्या है, वो हिंदी है, और इसीलिए फोर्ट विलियम कॉलेज का भी जिक्र हिंदी भाषा में अपने आप में करना जरूरी होता है। क्यों? क्योंकि सुनियोजित तरीके से आपका हिंदी की जो नींव रखी मानी जाती है वो कहाँ से मानी जाती है, फोर्ट विलियम कॉलेज ने ही मान रखी है। ऐसा माना जाता है कि जो फोर्ट विलियम कॉलेज है वहीं से ही आपकी सुनियोजित हिंदी की नींव मानी जाती है, है ना। जैसे आपका हिंदी साहित्य के क्षेत्र में या कॉलेज के द्वारा जो क्या किया गया, देखिए किए गए जो प्रयोग हैं वो आधुनिक हिंदी पर भी असर उसका दिखता है कि जो आधुनिक हिंदी हम देखते हैं वो नींव किसने रखी थी, वो फोर्ट विलियम कॉलेज ने ही रखी थी। ठीक है, तो इसलिए हम हिंदी वाला ही इसमें मेन चीज़ें ले रहे हैं। इसके अलावा भी आपके फोर्ट विलियम कॉलेज में और चीज़ें भी पढ़ाई गई हैं, लेकिन हमारा मेन फोकस किसके ऊपर है, हिंदी भाषा के ही ऊपर है। चलिए इसके पश्चात हम देख लेते हैं अगला है देखिए कि फोर्ट विलियम कॉलेज के संबंध में कि इसकी फोर्ट विलियम विलियम जो कॉलेज की स्थापना थी उसके पीछे उद्देश्य क्या था, मंशा क्या थी। तो इसके पीछे माना जाता है कि जो राजनीतिक उद्देश्य था कि जब आपका ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में पहुंची तो यहाँ पर उसको जो अपने इंग्लैंड से या बाहर से जो अधिकारी थे, जो सिविल सर्वेंट जिसको कहा जाता है, उनको लाने में थोड़ा सा दिक्कत हो रही थी, ताकि उसी के चलते इन्होंने क्या किया कि जो भारतीय हैं उन्हीं को ही वो शिक्षा प्रदान की जाए और यहाँ की जो संस्कृति है, यहाँ का जो रहन सहन है, मतलब उस चीज़ को उनको उस चीज़ समझा जाए। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए लिखा गया है कि फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना का उद्देश्य क्या है, भाषाओं का अध्ययन और उनकी स्थापना व ब्रिटेन के युवा जो सिविल अधिकारियों हैं उनको प्रशिक्षित करना माना गया है। तो ये इसका प्रमुख उद्देश्य माना जाता है और राजनीतिक उद्देश्य ही इसके पीछे रहा था। ठीक है, क्यों? क्योंकि जो आपके जो उस वक्त के जो गवर्नर जनरल थे देखिए लॉर्ड वेल्सली, है ना, उन्होंने क्या किया कि आपका जो जो ब्रिटेन के युवा हैं, सिविल अधिकारी हैं, उनको प्रशिक्षित किया जाता था इसमें। और वेल्सली ये अनुभव करते थे कि जो आपकी कंपनी है उसके जो कर्मचारियों को जनभाषा का ज्ञान और उसके साथ ही साथ सदाचरण का जो पालन होना चाहिए कि जो आपकी जनभाषा है, जो यहाँ की भाषा है, मतलब उसकी जानकारी वहाँ के अधिकारियों को होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तभी हम वो हिंदुस्तानियों के ऊपर एक तरीके से शासन भी कर सकते थे। इसीलिए इसको क्या माना जाता है, राजनीतिक उद्देश्य इसका माना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए कि यहाँ हिंदी, मराठी, गुजराती, तमिल इत्यादि देशी जो भाषाएं हैं उसमें पुस्तकें अनुदित हुई होती थी। तो फोर्ट विलियम कॉलेज में देखिए, जैसे कि मैंने आपको पहले भी कहा था कि इसकी स्थापना का उद्देश्य राजनीतिक था और कॉलेज में जो ईस्ट इंडिया कंपनी थे उसके जो सिविल कर्मचारी थे शिक्षा प्राप्त करते थे और कॉलेज में जो अलग अलग जो विषय थे उनकी शिक्षा दी जाती थी, चाहे आपका अरबी हो, फारसी हो, संस्कृत, हिंदुस्तानी, बांग्ला, तेलुगु, तमिल, मराठी, ये जो सारी चीज़ें हैं ये यहाँ पर इनकी जो पुस्तकें थीं वो अनुदित होती रही थी। आप देखेंगे कि अकेले जो आपके पहले अध्यक्ष माने जाते हैं हिंदुस्तानी विभाग के, जॉन गिलक्राइस्ट, उन्होंने लगभग 19 के आसपास इसमें रचनाएं रची हैं। आगे हम देखेंगे उसके बारे में भी। तो यहाँ पर आगे देखिए कि अंग्रेजी राज्य संचालन के लिए बनाए गए जो नियम हैं, जो अर्थशास्त्र है, भूगोल, गणित, यूरोप की आधुनिक भाषाएं, प्रकृति विज्ञान, वनस्पति शास्त्र, रसायन शास्त्र, नक्षत्र विज्ञान इत्यादि जो अनेक विषयों की उचित शिक्षा की व्यवस्था भी कॉलेज में की गई थी। तो देखिए इसका उद्देश्य हमने पढ़ लिया और इसके साथ ही साथ यहाँ पर कौन-कौन सी चीज़ें ज़्यादा फोकस की जाती थी वो भी मैंने आपको बता दी। तो कुल मिला के ये कहा जाता है कि जो आपका फोर्ट विलियम कॉलेज है वो क्या है, वो भाषाओं के अध्ययन का केंद्र इसको माना जाता है और इसे ज्ञान विज्ञान का, ज्ञान विज्ञान की शिक्षा का प्रतीक भी माना जाता है। तो ये वाली पंक्ति आपने याद जरूर रखनी है कि जो फोर्ट विलियम कॉलेज है वो भाषाओं के अध्ययन का केंद्र है और ज्ञान विज्ञान की शिक्षा का प्रतीक उसको माना जाता है फोर्ट विलियम कॉलेज को। तो ये हो गया इसका उद्देश्य और कौन-कौन से इसमें विषय पढ़ाए जाते थे, मैक्सिमम ही हैं लगभग इसमें, ठीक है। तो चलिए अब हम आगे देख लेते हैं आपका फोर्ट विलियम कॉलेज में जो और महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। तो यहाँ देखिए John Gilchrist, Fort William College और जॉन गिलक्राइस्ट। तो जॉन गिलक्राइस्ट का बहुत महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है कि उन्होंने हिंदी से रिलेटेड जो आपकी आधुनिक हिंदी तक पहुंचने के लिए बहुत ज़्यादा उनका योगदान माना जाता है इसमें, ठीक है। और यहाँ पर जॉन गिलक्राइस्ट ने देखिए छोटे बड़े 19 ग्रंथों की रचना की है। तो कुल मिला के इन्होंने कितने ग्रंथ लिखे हैं देखिए जॉन गिलक्राइस्ट ने 19 इन्होंने ग्रंथों की रचना की है। और इनकी जो प्रमुख कृति मानी जाती है, देखिए प्रमुख जो इनकी महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है और dictionary of English and Hindustani, ठीक है, ये इनकी पहली रचना भी इसको माना जाता है और इसकी भूमिका में इन्होंने अपनी जो भाषा नीति है उसको प्रकट किया है। तो हो सकता है यहाँ से इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि इन्होंने अपनी भाषा नीति कहाँ पर प्रकट की है अधिक विस्तार रूप से, तो ये है आपका dictionary of English and Hindustani, ठीक है। तो जॉन गिलक्राइस्ट बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है। तेरह इनकी, उन्नीस इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं हैं, उनमें से जो प्रमुख कृति मानी जाती है dictionary of English and Hindustani, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं आपकी जो हिंदुस्तानी शब्द है इसको हमने ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है, क्योंकि हम पहले भी कह रहे थे कि हिंदुस्तानी विभाग के ये जो प्रथम अध्यक्ष थे। तो देखिए हिंदुस्तानी से मतलब क्या है, हिंदुस्तानी से उनका अभिप्राय उस भाषा से था जिसका व्याकरण तो उन्हीं के शब्दों में हिंदवी या ब्रज भाषा से लिया गया था। तो देखिए कहने का मतलब क्या है कि जो हिंदुस्तानी है उसका जो व्याकरण था वो किस भाषा का था, जो आपकी यहाँ की देशी भाषा थी या मतलब भारत की ही जो भाषा थी, चाहे हिंदी भी हो या फिर ब्रज भाषा से लिया गया उसका व्याकरण था। लेकिन जो संज्ञा शब्द था, जो संज्ञा शब्द है वो कहाँ से, अरबी फारसी से लिए थे। तो कहने का मतलब क्या है कि जो आपकी हिंदुस्तानी है वो क्या है आपका अरबी और फारसी मिश्रित भाषा उसको माना जाता है, ठीक है।
उसमें जो आपकी हिंदी का पुट कम है, जबकि अरबी और फारसी उसमें ज़्यादा देखने को मिलती है। तो ये था उनका हिंदुस्तानी से मतलब, ठीक है। आगे देखिए कि हिंदी, उर्दू, रिख्ता और हिंदुस्तानी के वो को वे समानार्थी मानते थे। तो देखिए ये तीन चार चीज़ें हैं, हिंदी, उर्दू, रिख्ता और हिंदुस्तानी। इनको इन्होंने क्या माना, एक चीज़ ही माना है, एक समान ही माना है। तो हो सकता है ये चीज़ें पूछी जाए कि ये किसने समानार्थी मानी है, तो ये आपके जो जॉन गिलक्राइस्ट थे उन्होंने इसको माना है। और किस वाली रचना में इन्होंने इसको माना है देखिए, तो उनकी एक महत्वपूर्ण रचना है a grammar of the Hindustani language. तो इसको आपने याद रखना है कि a grammar of the Hindustani language जो इनकी एक कृति है उसमें इन्होंने क्या माना है इसको, आपको एक समानार्थी ये मानते हैं हिंदी, उर्दू, रेख्ता और हिंदुस्तानी को। क्लियर है इतना कि फोर्ट विलियम कॉलेज में जॉन गिलक्राइस्ट की क्या भूमिका रही हिंदी के संबंध में। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें थी। इन्होंने 19 ग्रंथ रचे हैं और प्रमुख कृति dictionary of English and Hindustani है, है ना। इसकी भूमिका में इन्होंने भाषा नीति प्रकट की है और हिंदुस्तानी से उनका अभिप्राय क्या था कि जो आपका अरबी और फारसी मिश्रित भाषा थी, ठीक है। चलिए अब हम आगे देख लेते हैं कि जो आपका फोर्ट विलियम कॉलेज और जॉन गिलक्राइस्ट के संबंध में और चीज़ें क्या हैं। तो यहाँ पर देखिए ये तीन चीज़ें बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं, आपको यूजीसी नेट में यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है। तो इसमें देखिए क्या कहा गया है कि गिलक्राइस्ट ने खड़ी बोली की कुल तीन शैलियाँ निर्धारित की हैं। तो देखिए जो आपका खड़ी बोली हिंदी है उसके लिए इन्होंने कितनी शैलियाँ निर्धारित की हैं, तीन शैलियाँ इन्होंने मानी है। तो सबसे पहले इसमें जो पहला नाम है देखिए ये है दरबारी या फारसी शैली। दरबारी मतलब आपकी जो राजकीय है, या जिसको हम राजभाषा भी कहते हैं ना, जो दरबार में बोली जाती थी, या जो अभिजात वर्ग जो जिसको बोलता था, आम जनमानस से उसका कोई लेना देना नहीं था। तो इसलिए इसने क्या माना जॉन गिलक्राइस्ट ने कि जो आपकी दरबारी या फारसी शैली थी वो बहुत ही दुरूह थी, आम जनमानस की पहुंच से वो बाहर मानी जाती है जो आपकी दरबारी या फारसी शैली थी, ठीक है। दूसरी इन्होंने मानी देखिए हिंदुस्तानी शैली। तो हिंदुस्तानी शैली the grand popular speech of Hindustan, तो सबसे जो सर्वप्रिय थी वो कौन सी थी, हिंदुस्तानी शैली थी। उन्हें सबसे प्रिय माना जाता है कि जॉन गिलक्राइस्ट को यही शैली थी, इसीलिए इन्होंने इसको क्या कहा था, the grand popular speech of Hindustan नाम दिया था, ठीक है। तो ये यहाँ से पूछा जा सकता है कि किस भाषा को, जो किस शैली को इन्होंने the grand popular speech of Hindustan कहा है, तो वो है हिंदुस्तानी शैली, ठीक है। उसके बाद जो तीसरी शैली आती है देखिए वो है हिंदवी शैली। इसको ये गंवारू शैली कहते थे, है ना। गंवारू क्यों कहते थे, क्योंकि ये जन सामान्य की बोली थी और इसलिए इन्होंने जो हिंदी भाषा है इसको ये क्या बोलते थे कि ये इधर के लोगों की है और ये इसलिए ये गंवारू है भाई, ठीक है। तो ये भी इसको भी ये ज़्यादा तवज्जो नहीं देते थे। इनका जो फोकस था ओनली ऑन किस पर था, आपका जो दूसरे नंबर पर है देखिए हिंदुस्तानी शैली, जिसमें हमने अरबी और फारसी मिश्रित शब्दों को माना था। तो ये जो तीन शैलियां हैं ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं आपके जॉन गिलक्राइस्ट के संबंध में। हो सकता है इस तरीके से ही डायरेक्ट प्रश्न पूछा जाए कि गिलक्राइस्ट ने खड़ी बोली की कुल कितनी शैलियां निर्धारित की हैं, तो ये आपकी तीन शैलियां इसमें निर्धारित की है, है ना। और द जो आपका हिंदुस्तानी शैली है उसको ये सबसे अधिक प्रिय मानते थे। क्लियर है इतना कर। तो ये था फोर्ट विलियम कॉलेज और जॉन गिलक्राइस्ट के बारे में। अब हम देख लेते हैं इसके पश्चात कि जो जॉन गिलक्राइस्ट थे उन्होंने हिंदी के प्रसार के लिए, या यूं कहें कि हिंदी को पढ़ाने के लिए जो आपके उन, उन्हें और ज़रूरत पड़ी वहाँ पर फोर्ट विलियम कॉलेज में। तो देखिए जॉन गिलक्राइस्ट ने हिंदुस्तानी के समर्थक होने पर भी, हिंदुस्तानी के ये समर्थक थे। हिंदुस्तानी से मतलब फिर से मैं आपको एक बार बता दूं कि अरबी और फारसी मिश्रित जो भाषा थी, ठीक है। गिलक्राइस्ट हिंदुस्तानी के समर्थक होने पर भी हिंदी की पूर्ण अवहेलना न कर सके। देखिए यहाँ पर इस बात को लिखने का मतलब ये क्या है कि जो गिलक्राइस्ट थे वो ज़्यादातर इसी हिंदुस्तानी को महत्व देते थे, और जो आपकी हिंदी थी, हिंदी का अर्थ उनकी दृष्टि में क्या था, हिंद की जो मतलब भारत की भाषा थी उससे इनका मतलब था। और हिंदवी को या हिंदी को वो केवल क्या मानते थे, हिंदुओं की ही भाषा मानते थे, इसलिए वो ज़्यादातर इसकी एक तरीके से थोड़ी सी अवहेलना करते थे, लेकिन वो कर नहीं सके। क्यों? क्योंकि जो यहाँ पर कंपनी के, जैसे कि हमने पहले ही बात की कि कंपनी के जो सिविल अधिकारी थे उनको जनसामान्य की जो भाषा थी उससे अवगत करवाना बहुत ज़रूरी था, है ना। तो इसलिए जो यहाँ पर जो आपकी देखते हैं कि जो हिंदुस्तानी थी वो बहुत ज़्यादा एक तरीके से उसमें कलिष्ठता आ गई थी, और जितने भी आपके सिपाही थे या जो सिविल अधिकारी थे कंपनी के, उनको उनकी समझ से भी वो भाषा जो थी वो परे हो गई थी, ठीक है। और इसीलिए इन्होंने क्या किया कि सन 1802 ईस्वी में लल्लू जी लाल की स्थायी नियुक्ति उन्होंने करवाई भाषा मुंशी के आधार पर फोर्ट विलियम कॉलेज में। तो देखिए ये तथ्य अपने आप में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है कि सन 1802 ईस्वी में किसकी नियुक्ति की गई थी, तो ये लल्लू लाल जी की नियुक्ति इसमें की गई थी। तो ये चीज़ें आपको जो आपके पास हिंदी गद्य साहित्य का जो इतिहास है, देखिए डॉक्टर रामचंद्र तिवारी की पुस्तक वहाँ पर विस्तार से अच्छे से बताई होगी, जहाँ पर हिंदी खड़ी बोली और फोर्ट विलियम कॉलेज के बारे में बताया गया है। तो आप चाहें तो उस पुस्तक को भी देख सकते हैं। इसके साथ ही साथ दृष्टि की बुक में भी इसको अच्छे से बताया गया है, है ना। तो यहाँ से आप इसको देखिएगा। खासकर मेन अगर आप रामचंद्र तिवारी की पुस्तक देखेंगे तो वो ज़्यादा बेनिफिशियल आपके लिए रहने वाला है। तो इसके साथ ही साथ दोस्तों एक और महत्वपूर्ण चीज़ ये भी है कि जो चीज़ मैं यहाँ पर आपको पढ़ा रहा हूँ, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए होगी तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। और इसके साथ ही साथ दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपको क्विज़ भी देना है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़िए। वहाँ पर हम जो भी चीज़ें पढ़ाते हैं उससे रिलेटेड अपने जो क्वेश्चन बनते हैं उनको वहाँ पर discuss करते रहते हैं। देखिए आगे है, देखिए कि इसके अलावा सदल मिश्र को भी भाखा या भाखा से अभिप्राय है आपका हिंदवी, है ना, हिंदवी मुंशी के रूप में लल्लू लाल जी के साथ नियुक्त किया गया। तो देखिए सदल मिश्र और लल्लू लाल जी को इनमें नियुक्त किया गया भाषा मुंशी के आधार के रूप में फोर्ट विलियम कॉलेज में। ठीक है, तो ये दो नाम हैं, इस इन इनसे रिलेटेड जो महत्वपूर्ण चीज़ें थी वो हमने पहले वाले लेक्चर्स में discuss कर ली थी। और आपके पास अगर कोई और पुस्तकें हैं तो अब मैंने उस वक्त भी ये चीज़ कही थी, तो वहाँ से आप इनको देख सकते हैं। और इनके संबंध में गोविंद पांडे एंड सरस्वती पांडे की पुस्तक में भी अच्छे से दिया है कि आपके जो लल्लू लाल थे और आपका सदल मिश्र था, उन्होंने कौन कौन सी रचनाएं रची हैं। प्रमुख इनकी जो रचनाएं हैं वो दो ही हैं, यहाँ पर देखिए जो रखी हुई भी हैं, प्रेम सागर और नासिकेतोपाख्यान की अहम भूमिका मानी जाती है कि हिंदी खड़ी बोली और फोर्ट विलियम कॉलेज से रिलेटेड जो बहुत ही महत्वपूर्ण इनकी रचनाएं मानी जाती है वो प्रेम सागर है और नासिकेतोपाख्यान है। इनका विशेष योगदान माना जाता है खड़ी बोली आंदोलन में और फोर्ट विलियम कॉलेज में। ठीक है, तो ये दो आपने रचनाएं याद रखनी है। और इन रचनाओं में कौन-कौन सी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो हमने पहले ही discuss कर ली हैं आपके पहले वाले लेक्चर में, जहां पर हमने खड़ी बोली आंदोलन के बारे में पढ़ा है। तो आप एक बार उस लेक्चर को देखिए ताकि आपको इन जो रचनाएं हैं उनके बारे में कोई डाउट ना रहे। चलिए अब हम देख लेते हैं इसके पश्चात जो आपका फोर्ट विलियम कॉलेज था उसमें जो आपके जॉन गिलक्राइस्ट थे उनके पश्चात जो आपके जॉन गिलक्राइस्ट जब फोर्ट विलियम कॉलेज से अलग हुए और उसके पश्चात उनके स्थान पर जो दूसरे विभाग अध्यक्ष जिसको कह सकते हैं हिंदुस्तानी विभाग के जो अध्यक्ष बने वो कौन थे, विलियम प्राइस थे। तो देखिए 1823 में हिंदुस्तानी विभाग के अध्यक्ष के रूप में विलियम प्राइस की नियुक्ति हुई। तो ये एक बड़ी घटना मानी जाती है कि जो गिलक्राइस्ट जिनका महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है, उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद आपके जो विलियम प्राइस थे वो आए इसमें। ठीक है, तो इसमें देखिए 1823 में हिंदुस्तानी विभाग के वो अध्यक्ष के रूप में उनकी नियुक्ति हुई और उन्होंने हिंदुस्तानी के नाम पर हिंदी, तो देखिए ये अपने आप में बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति है कि विलियम प्राइस ने क्या किया, हिंदुस्तानी के नाम पर हिंदी जो आपकी नागरी लिपि है उसमें लिखित है ना, जो हिंदी है नागरी लिपि में लिखित जो हिंदी है उस पर उन्होंने बल दिया, ना कि अरबी और फारसी को। क्यों उन्होंने, क्योंकि वही चीज़ जो मैं पहले बता रहा था कि जो आपके गिलक्राइस्ट जिस भाषा को या जिस हिंदुस्तानी को बढ़ावा दे रहे थे उसमें क्या थे, अरबी और फारसी के ज़्यादा शब्द हो गए थे जो आम जनमानस की समझ से परे थे। तो इसलिए हिंदी या नागरी लिपि में जो लिखित जो शब्द थे है ना, उस पर ज़्यादा बल किसने दिया है, वो हिंदुस्तानी को न मानकर किसने दिया वो हिंदी को, ये दिया आपका विलियम प्राइस ने। और प्राइस ने गिलक्राइस्ट द्वारा जनित भाषा संबंधी जो भ्रांति थी उसको दूर करने का इन्होंने प्रयास किया है। ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है, इसको आपने याद रखना है कि हिंदुस्तानी के नाम पर हिंदी पर बल किसने दिया, विलियम प्राइस ने। और लेकिन उनके बाद जो कॉलेज की गतिविधियों में कोई विशेष प्रगति नहीं हुई। तो देखिए विलियम प्राइस अंतिम ऐसे विभागाध्यक्ष माने जाते हैं कि जिनके बाद क्या हुआ, फोर्ट विलियम कॉलेज में हिंदी से रिलेटेड कोई ज़्यादा गतिविधियाँ, कोई विशेष प्रगति नहीं कर पाई विलियम प्राइस के बाद। तो विलियम प्राइस कब तक रहे, देखिए ये 1931 दिसंबर उन्नीस सौ, सॉरी, 1831 तक वो रहे और उसके बाद इन्होंने आपका जो फोर्ट विलियम कॉलेज था वहाँ से रुखसत ले ली थी। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें हैं आपके जो फोर्ट विलियम कॉलेज था और विलियम प्राइस थे, दो नाम इसमें महत्वपूर्ण है, एक आपका जॉन गिलक्राइस्ट है, दूसरा आपका कौन है जो विलियम प्राइस रहे हैं। ठीक है, दोनों के अलग-अलग अपने महत्व हैं फोर्ट विलियम कॉलेज में, दोनों को नहीं नकारा जा सकता क्योंकि दोनों का योगदान से ही आधुनिक हिंदी तक हम पहुंच पाए हैं। ठीक है, तो इस आधार पर हम कह सकते हैं कि जो आपका फोर्ट विलियम कॉलेज है देखिए उसकी जो भाषा नीतियां हैं उसने दो, उसके दो अलग-अलग रूप हैं। ठीक है, अगर हम 1800 से लेकर के 1815 के आसपास की बात की जाए जहां पर जॉन गिलक्राइस्ट थे, तो वहां पर क्या हुआ, जो हिंदुस्तानी थी वो जॉन गिलक्राइस्ट द्वारा निर्धारित जो थी उसको ही कॉलेज में मान्यता रही, उसकी मान्यता रही। लेकिन 1815 के पश्चात जो हम हिंदी जिसका नाम देते हैं जो आधुनिक अर्थ में, उसके अध्ययन की आवश्यकता पर बल दिया गया और 1823 में क्या हुआ, जो विलियम प्राइस आए उन्होंने इसके साथ परिवर्तन किया और उसी जो विलियम प्राइस का विचार उसमें मान्य हुआ माना जाता है। ठीक है, तो ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। और देखिए लास्ट में ये कहा गया है कि जो आपका फोर्ट विलियम कॉलेज है भले ही उसका, उसकी जो भूमिका है वो क्रांतिकारी न रही हो, किंतु हिंदी भाषा व खड़ी बोली को आगे बढ़ाने के लिए फोर्ट विलियम कॉलेज की जो संस्थानिक भूमिका है उसको कतई भी भुलाया नहीं जा सकता। जो बात मैंने पहले ही आपको कही थी कि सुनियोजित जो नींव रखी थी हिंदी की, वो कहाँ से मानी जाती है, वो फोर्ट विलियम कॉलेज से ही मानी जाती है। तो ये था फोर्ट विलियम कॉलेज के संबंध में विस्तार से जो चीज़ें, इसमें प्रमुख जो चीज़ें थी कौन-कौन सी इसमें रही हैं। और इसके साथ ही साथ अगर आप देखते हैं कि फोर्ट विलियम कॉलेज में जो खड़ी बोली आंदोलन या खड़ी बोली के विकास में जो महत्वपूर्ण योगदान दिया है उसमें जो दो प्रमुख नाम हैं आपके, एक तो लल्लू लाल जी हैं, दूसरा आपका सदल मिश्र हैं। लेकिन इसके साथ ही साथ अन्य जो नाम आते हैं, देखिए गंगा प्रसाद शुक्ल का नाम आता है, ठीक है, ख्याली राम है, ब्रह्मा सच्चिदानंद है, आपका ईश्वर चंद्र विद्यासागर हैं, तो ये नाम भी इसमें आते हैं। लेकिन मेनली आप देखते हैं कि दो नाम ही इसमें प्रमुखता से लिए जाते हैं, लल्लू लाल और सदल मिश्र का, साथ ही साथ गंगा प्रसाद शुक्ल का भी कई बार जिक्र किया जाता है। तो ये तीन चार नाम हैं जिन्होंने खड़ी बोली के विकास में जो योगदान अपना दिया हुआ है फोर्ट विलियम कॉलेज के ज़रिए। ठीक है, तो कॉलेज के बाहर यह कौन थे ये हमने पहले वाले लेक्चर में देख लिया था। ठीक है, तो ये चीज़ें जो जो महत्वपूर्ण थी वो मैंने आपको बता दी। अब महत्वपूर्ण जो चीज़ आती है देखिए आखिर में कि 24 जनवरी अठारह सौ चौवन ईस्वी के सरकारी आज्ञा पत्र के अनुसार कॉलेज तोड़ दिया गया। ठीक है, तो हो सकता है इस चीज़ को पूछा जाए कि जो आपका फोर्ट विलियम कॉलेज था उसको कब तोड़ा गया है या किस आज्ञा पत्र के आधार पर तोड़ा गया है, तो ये 24 जनवरी अठारह सौ चौवन ईस्वी के सरकारी आज्ञा पत्र के आधार पर। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें थी फोर्ट विलियम कॉलेज के संबंध में कि कब इसकी स्थापना हुई है, कब इसको तोड़ा गया है और कौन-कौन से इसमें प्रमुख भाषा मुंशी रहे और इसमें जो हिंदुस्तानी विभाग के अध्यक्ष कौन रहे हैं, ये महत्वपूर्ण है। तो जो जो चीज़ें थी वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। अगर आपके पास इससे रिलेटेड कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्य हैं तो आप हमारे साथ साझा कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम ग्रुप में भी और कमेंट सेक्शन में जाकर भी आप हमारे साथ डिस्कस कर सकते हैं जो चीज़ें हमसे छूट गई हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।